नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BUSINESS NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
चावल के दाम में लगी आग, 15 वर्ष के रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुँची कीमत। और डॉलर के कमजोर होने के बाद रुपए में आई तेजी, आरबीआई के फैसले से रुपया 19 पैसे चढ़ा।
पिछले कुछ दिनों में पूरी दुनिया में चावल की कीमत में जबरदस्त बढ़ोतरी हुई है। इसका असर एशियाई मार्केट पर भी दिखने लगा है और यहाँ चावल की कीमत लगभग 15 वर्ष के उच्चतम स्तर पर पहुंच गई है।
भारत के गैर बासमती चावल के निर्यात पर रोक और थाईलैंड में सूखे के कारण हुई कम पैदावार का असर चावल के दाम पर दिखने लगा है। रिपोर्ट के अनुसार थाई राइस एक्सपोर्ट्स एसोसिएशन ने आंकड़े जारी करते हुए कहा है कि पाँच फीसदी की कीमत अक्टूबर 2008 के बाद से अपने उच्चतम स्तर 648 डॉलर प्रति टन पर पहुंच गई है। ध्यान देने वाली बात यह है कि पिछले साल के मुकाबले चावल की कीमत में 50 फीसदी की बढ़त दर्ज की गई है।
वैश्विक बाजारों में कमजोरी के संकेतों के बीच राष्ट्रीय राजधानी के सराफा बाजार में गुरुवार को सोना दो सौ पचास रुपए के नुकसान के साथ उनसठ हजार आठ सौ रुपए प्रति 10 ग्राम पर बंद हुआ है।
इससे पिछले कारोबारी सत्र में सोना साठ हजार पचास रुपए प्रति 10 ग्राम पर था। चांदी की कीमत भी तीन सौ रुपए लुढ़क कर तिहत्तर हजार तीन सौ रुपए प्रति किलोग्राम रह गई। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना गिरावट के साथ एक हजार नौ सौ उन्नीस डॉलर प्रति औंस तथा चांदी नुकसान के साथ बाईस दशमलव अस्सी डॉलर प्रति औंस रही। सोने की कीमतें अपने पिछले बंद भाव के मुकाबले दो सौ पचास रुपए की गिरावट के साथ उनसठ हजार आठ सौ रुपए प्रति 10 ग्राम पर थी, जो 13 जुलाई के बाद का सबसे निचला बंद स्तर है।
ऐसे में कंपनियों के आईपीओ को निवेशकों से भारी समर्थन मिल रहा है। श्रीवारी स्पाइसेस एंड फूड के सार्वजनिक निर्गम आईपीओ ने तो नया रिकॉर्ड कायम किया है। 9 अगस्त 2023 को बंद हुए इस एसएमई आईपीओ को 418 गुना का जबरदस्त निवेश यानी ओवर सब्सक्रिप्शन प्राप्त हुआ है।
श्रीवारी स्पाइसेस ने अपने 9 करोड़ रुपए के निर्गम में पंद्रह लाख छत्तीस हजार रुपए शेयर बिक्री के लिए ऑफर किए थे, जिसके सामने कंपनी को चौसठ करोड़ सत्ताईस लाख शेयरों के लिए निवेशकों से एक लाख पचास हजार से अधिक रिकॉर्ड आवेदन हासिल हुए, यानी कुल दो हजार छह सौ निन्यानवे करोड़ रुपए मूल्य के आवेदन प्राप्त हुए हैं। आईपीओ की मर्चेंट बैंकर जीवाईआर कैपिटल थी और प्रचार का जिम्मा किरिन एडवाइजर्स के पास था।
अंतरबैंक विदेशी मुद्रा विनिमय बाजार में गुरुवार को डॉलर के मुकाबले रुपया 17 पैसे की मजबूती के साथ बयासी दशमलव सैंतीस प्रति डॉलर पर बंद हुआ है।
इससे पूर्व रिजर्व बैंक ने प्रमुख ब्याज दरों को अपरिवर्तित रखने का फैसला किया, जिसके बाद रुपए में मजबूती देखी गई। डॉलर के कमजोर होने के बाद रुपए में तेजी आई है। हालांकि घरेलू बाजार की कमजोरी और कच्चे तेल की कीमतों में भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा बैंकिंग प्रणाली से अतिरिक्त नकदी को बाहर निकालने के उपायों और अपनी प्रमुख उधारी दरों को अपरिवर्तित रखने के फैसले के बाद अंतरबैंक विदेशी मुद्रा विनिमय बाजार में बृहस्पतिवार को डॉलर के मुकाबले रुपया उन्नीस पैसे की मजबूती के साथ बयासी दशमलव सैंसठ पर बंद हुआ। बाजार सूत्रों ने कहा कि डॉलर के कमजोर होने के बाद रुपए में तेजी आई है। हालांकि घरेलू बाजार के कमजोर होने और कच्चे तेल की कीमतों में तेजी ने रुपए के लाभ को सीमित कर दिया। मुद्रा विनिमय बाजार में रुपया बयासी दशमलव इक्यासी पर खुला और अंत में उन्नीस पैसे बढ़कर बयासी दशमलव सैंसठ प्रति डॉलर पर बंद हुआ।
निवेशक म्यूचुअल फंड में निवेश को लेकर व्यवस्थित निवेश योजना एसआईपी को तरजीह दे रहे हैं। जुलाई महीने में एसआईपी के माध्यम से रिकॉर्ड 15,245 करोड़ रुपए का निवेश हुआ है।
म्यूचुअल फंड कंपनियों के संगठन association of mutual funds in India के जारी आंकड़ों के अनुसार एसआईपी की संख्या रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गई, लेकिन इसके बावजूद इक्विटी म्यूचुअल फंड में जुलाई में निवेश मासिक आधार पर 12% घटकर 7,626 करोड़ रुपए रहा। एमपी के सीईओ एन एस वेंकटेश ने कहा कि म्यूचुअल फंड की विभिन्न योजनाओं में खुदरा निवेशकों की रुचि बढ़ने से निवेश बढ़ा है। इस महीने सबसे बेहतर प्रदर्शन एसआईपी का रहा। माह के दौरान 33 लाख से अधिक एसआईपी पंजीकृत हुए और रिकॉर्ड 15,245 करोड़ रुपए निवेश हुआ। इससे पहले जून में एसआईपी के जरिए निवेश 14,734 करोड़ रुपए और मई में चौदह करोड़ रुपए था। अक्टूबर 2022 से एसआईपी के माध्यम से निवेश 13,000 करोड़ रुपए से अधिक रहा है। म्यूचुअल फंड उद्योग में निवेश मुख्य रूप से एसआईपी के जरिए होता है। इक्विटी से जुड़ी योजनाओं में लगातार उनतीसवें महीने शुद्ध प्रवाह हुआ है। हालांकि जुलाई में निवेश घटकर 7,626 करोड़ रुपए रह गया। Bureau report, BCN news.
BCN news के बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ताजा खबरों के लिए देखते रहिए BCN NEWS. नमस्कार।